नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RAS बाबा पर। ये जो फोटो आप लोग मेरे पीछे देख रहे हैं, ये लड़की है Mehak Sharma. Mehak Sharma की हाल ही के अंदर शादी हुई थी जून 2022 के अंदर, और उसके बाद में पूरा जो सिनेरियो है वो चेंज हो जाता है। मतलब डेड बॉडी ही जो है वो वापस आती है UK से। उसके बाद में इनकी मां जिस तरीके से रोती है वो कहानी पूरी की पूरी बयां करती है कि आखिरकार हुआ क्या है। देखिए, आज आप आए दिन जो है वो डॉवरी के केस देखते हैं, दहेज के केस जो है वो आए दिन देखने को मिलते हैं। जैसे कल न्यूज़पेपर में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि एक लड़के ने शादी के अंदर बीएमडब्ल्यू जो है वो मांगी और उसके बाद में सारा घटनाक्रम हुआ और लड़की और लड़का यानी कि दोनों वहां पर जो है, यानी कि लड़की के वहां पर मर्डर भी कर दिया गया था, हत्या हो चुकी थी। एक केस और था जिसमें बीच यानी कि फेरे जब होने वाले थे उससे पहले फॉर्च्यूनर जो है लड़के ने मांगी। तो ऐसे बहुत सारे केस जो है दहेज के देखने को मिलते हैं। ये जो लड़की है वो गुरदासपुर पंजाब की रहने वाली है, Mehak Sharma इसका नाम है। जून 2022 के अंदर Sahil Sharma से शादी होती है। शुरुआत में Sahil UK के अंदर चला जाता है। खास बात यह थी कि जिस समय शादी हुई उस समय बताया गया कि बहुत बिजनेस वगैरह है, नौकरी वगैरह करता है। पहले नौकरी करता था, फिर बाद में इसने बिजनेस भी जो है वो कर लिया है Sahil Sharma ने। और एक ऐसे ही पृष्ठभूमि के अंदर जो है फंसा कर रखा जाता है। Sahil UK चला जाता है, उसके बाद में दो महीने बाद ही ये Mehak Sharma को लेने के लिए आता है और Mehak Sharma उसके साथ में UK चली जाती है। जाने के बाद पता लगता है कि वो लड़का वहां पर कुछ भी नहीं करता है, कोई काम धाम नहीं करता है, बेरोजगार रहता है। वहां पर जाने के बाद उसने Mehak Sharma के ऊपर यह प्रेशर बनाना शुरू कर दिया कि तुम जो है वो काम करो, मुझसे जो है वो काम नहीं होता है। और इसी के आधार पर Mehak ने एक नर्सिंग होम के अंदर काम करना शुरू किया। जो भी सैलरी आती वो उससे छीन लेता, मतलब पूरी तरीके से वो लड़का Sahil वो इसके ऊपर डिपेंड हो गया, Mehak के ऊपर, और जो भी सैलरी आती वो सारा इससे छीन लेता था। कुछ दिन जो है वो चलता है, पांच छह महीने तक ये गणित जो है वो चलती रहती है। उसके बाद में ये अपनी मां को बताती भी है कि थोड़ा ऐसा कुछ चल रहा है, लेकिन उस उसके बाद में आप लोग देखना, मैंने एक लेक्चर रिकॉर्ड किया है एनिमल फिल्म को लेकर, हाइपर मस्कुलरिटी को लेकर। उसी का एग्जाम्पल आप लोग ये भी मान सकते हैं कि Sahil जो है वो अपनी मस्कुलरिटी वहां पर शो करता है और मारपीट करना शुरू कर देता है Mehak Sharma के साथ में। और Mehak Sharma के साथ में मारपीट जब करता है तो ये सारी बात जो है अपनी मां को बताती है। कुछ दिनों बाद इसने फोन उठाना जो है वो बंद कर दिया। दो दिन तक लगातार फोन किया जाता है लेकिन कोई भी फोन का रिप्लाई जो है नहीं आता है।
उसके बाद में इनके पास में इंफॉर्मेशन लगती है, मतलब जो मां थी Mehak Sharma की, उन्होंने UK के अंदर रहने वाले अपने रिश्तेदारों से कहा कि यार जाके एक बार पता करके आओ, वो कुछ दिन से फोन नहीं उठा रही है। रिश्तेदार वहां पर जाते हैं तो पूरी सच्चाई जो है वो सामने आती है और सच्चाई ये होती है कि Sahil जो था उसने चाकू का इस्तेमाल करके Mehak का कत्ल कर दिया था। कोई अनबन जो है इन दोनों के बीच में हुई थी। मतलब जब मां की बात Mehak Sharma से अंतिम बार हुई थी उसी दिन उसी दिन कोई कहासुनी इनके बीच में होती है और फिर कत्ल जो है वो Sahil कर देता है। ये बात रिश्तेदार ने जो है पता लगाई। UK से डेड बॉडी लाने के अंदर दो महीने का वक्त जो है वो गुजर जाता है और दो महीने के बाद में कल बॉडी जो है, डेड बॉडी, वो पहुंची है पंजाब एयरपोर्ट पर और उसके बाद में इनके जो घर वाले हैं इनका रो रो कर जो है बुरा हाल है। डेड बॉडी जो है वो पंजाब के अंदर आकर पहुंची है। देखिए बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं अपने इंडिया के अंदर, चाहे वो दहेज का केस मान लीजिए या फिर महिलाओं के ऊपर अत्याचार को मान लीजिए। 1997 का जो केस है विशाखा केस, जो कि राजस्थान से ही रिलेटेड था। कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ में जो भेदभाव होता है, उनके ऊपर जो अत्याचार होता है, लैंगिक अत्याचार होता है, सेक्सुअलिटी जो उनके साथ में होती है, मिसबिहेव उनके साथ में होता है, उसके उसको लेकर विशाखा केस ऑलरेडी जो है वो बन चुका है। लेकिन फिर भी आए दिन हम लोग ये कहानियां जो है, ये बातें सुनते रहते हैं न्यूज के अंदर कि महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रहे हैं। आप लोग को पता होगा कि राजस्थान की घटना है दौसा की, जहां पर छह साल की बच्ची के साथ में एक शादी के दौरान उस होटल के अंदर रेप भी किया गया। तो महिलाओं के ऊपर जो अत्याचार होते हैं ये बहुत ज्यादा आए दिन अब बढ़ते जा रहे हैं पूरे इंडिया के अंदर। जैसे एक मैंने आप लोगों को एक डेटा भी बताया था, एक दिन के अंदर सतहत्तर सतहत्तर महिलाएं जो है वो किसी ना किसी अत्याचार का शिकार होती हैं। तो आप सोच पा रहे हैं कि हर दिन इतनी महिलाएं जो हैं वो अत्याचार का शिकार हो रही है, तो पूरे साल के अंदर और इतने सालों के अंदर कितने डेटा जो है वो सामने आए होंगे। तो बेसिकली ये चीजें क्या है, सिगमंड फ्रायड, आपने साइकोलॉजी पढ़ी होगी, सिगमंड फ्रायड कहते हैं कि अचेतन मन जो है वहां पर ये सारी भावनाएं आपकी स्टोर रहती हैं। आपकी कुंठाएं जो होती हैं आप उनको अचेतन मन के अंदर स्टोर करके रखते हैं, सबकॉन्शियस माइंड के अंदर सेव करके रखते हैं और जिस समय आपके सामने वो परिस्थिति आती है आप अपने आप को बयां कर देते हैं। जैसे एनिमल फिल्म के अंदर क्या था, उसने अपने आप को मस्कुलरिटी जो है वो शो की रणबीर कपूर ने, तो वो एक परिस्थिति आई ना, परिस्थिति आने के बाद उसने जो है अपने आप को शो किया। वैसे ही यहां पर भी है कि Sahil हो सकता है कि पहले ऐसा ना हो, लेकिन बाद में कंडीशंस धीरे धीरे ऐसी क्रिएट हो गई कि उसके मन के अंदर जो कुंठित मन था वहां पर जो भी भावनाएं सेव थी उसने जाहिर की। जब भी किसी महिला का, लड़की का रेप होता है तो रेपिस्ट जो है वो आम तौर पर समाज के अंदर घूमता रहता है, लेकिन जब परिस्थिति उसको मिलती है जैसे जिम के अंदर महिलाएं कई बार अकेली होती हैं या फिर सड़क के ऊपर चलते रहती हैं, तो वहां पर फिर वो उस परिस्थिति को देखकर जो है अपने आप को बयां करते हैं। तो ऐसे लोग जो है वो साइकोलॉजिकली पागल रहते हैं, वो उनका कुछ भी नहीं हो सकता है, उनको तो मेंटल हॉस्पिटल में ले जाकर बांध दिया जाए, जंजीरों से बांध कर उनको जो है एक जगह बंद कर दिया जाए, यही उनका इलाज है। क्योंकि साइकोलॉजिकल फैक्टर है ना, ये तो साइकोलॉजी से ही दूर हो सकता है। ठीक है, तो ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए और क्या कर सकते हैं मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब आप लोग जरूर कीजिएगा। ठीक है, ये उनकी मां है जो कि बिलख कर काफी रो रही थी उस समय जब इनकी डेड बॉडी जो है वो कहां पर पहुंचती है, इंडिया के अंदर पहुंचती है। ठीक है, चलिए इसकी प्रिवेंशन के लिए और क्या कर सकते हैं मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।